नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूं दिव्या वर्मा। दोस्तों, आज हम क्लास ट्वेल्थ की चित्रकला से संबंधित टेन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व कराने वाले हैं और ये सभी प्रश्न आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में पूछे जा चुके हैं। तो आज की क्लास आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए फिर पढ़ना शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है यहाँ पर जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, खजुराहो का विख्यात मंदिर किस प्रांत में है या फिर खजुराहो के मंदिर किस प्रांत में है या किस राज्य में है? ऑप्शन दिए गए हैं पंजाब, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन संख्या सी, मध्य प्रदेश। खजुराहो के मंदिर कहाँ हैं? मध्य प्रदेश राज्य में है। ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न था। अगला प्रश्न है, किसके शासनकाल में हमजानामा का चित्रण हुआ? ऑप्शन दिए गए हैं जहांगीर, अकबर, हुमायूं, शाहजहां। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन संख्या बी। ध्यान रखिएगा, हमजानामा का चित्रण किसके काल में हुआ? अकबर के काल में। अगला प्रश्न है यहाँ पर तीन नंबर, चित्रकला किस श्रेणी में आती है? जो आपकी चित्रकला है वो किस श्रेणी में आती है? ऑप्शन दिए गए हैं दृश्य, श्रव्य, दृश्य श्रव्य, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन संख्या ए, दृश्य। अब इसको आप समझ लीजिए, दृश्य कलाएं क्या होती हैं और श्रव्य कलाएं क्या होती हैं। ऐसी कलाएं जिन्हें हम केवल देखते हैं, देखने से ही आनंद प्राप्त होता है, वो होती हैं दृश्य कलाएं। और ऐसी कलाएं जिनको सुनने से हमें आनंद प्राप्त होता है, वो होती हैं श्रव्य कलाएं। और ऐसी कलाएं जिन्हें हम देखते भी हैं और सुनते भी हैं, उनको कहते हैं दृश्य श्रव्य कलाएं। तो जो आपकी चित्रकला है वो कैसी है, उसको आप देखते हैं या सुनते हैं या देखते और सुनते दोनों चीज़ करते हैं। तो आपको पता होगा कि जो चित्रकला है वो कैसी है, दृश्य कला है। चित्रकला को केवल आप देखते हैं, उसको आप सुन नहीं सकते हैं। तो इसीलिए आपकी चित्रकला किस कैटेगरी में आएगी, दृश्य कलाओं में। और जैसे आपका नाटक है उसको आप देखते भी हैं सुनते भी हैं, तो वो किस में आते हैं, दृश्य श्रव्य दोनों में। और जैसे संगीत है उसको आप केवल सुनते हैं, देखते तो नहीं हैं, तो वो आता है श्रव्य कला में। तो इसे ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर चार नंबर, वाइट मैन पेपर का प्रयोग किस माध्यम में होता है? वाइट मैन पेपर ये क्या है, पहले आप ये समझ लीजिए। जैसे आपकी कॉटेज सीट होती है, हेडमेट सीट होती है, उसी प्रकार से होता है वाइट मैन पेपर। तो इसका प्रयोग किस माध्यम में करते हैं?
ऑप्शन दिए गए हैं जल माध्यम में, तैल माध्यम में, टेम्परा माध्यम में और चूर्णित। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन संख्या ए, जल माध्यम में। जल माध्यम आप समझ पा रहे हैं, जब आप वाटर कलर से पेंटिंग करते हैं तब आप वाइट मैन पेपर का प्रयोग कर सकते हैं। अब जैसे तैल माध्यम है तो उसके लिए आपको जो ऑयल शीट है या तो आप उस पर कार्य करिए या फिर कैनवास पे, ठीक है। अगला यहाँ पर प्रश्न है पाँच नंबर, तैल चित्रण में किस तैल का प्रयोग होता है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, अक्सर पूछा जाता है। ऑप्शन दिए गए हैं नारियल, सरसों, तारपीन, इनमें से कोई नहीं। तो तैल माध्यम में जब आप चित्रकारी करते हैं तो किस तैल का इस्तेमाल करते हैं? ऑप्शन संख्या सी, तारपीन का तेल। अगर तारपीन का तेल ना आए तब आप किसे सही करेंगे? अलसी के तेल को, ठीक है। अगर अलसी का तेल ऑप्शन में है, तारपीन का नहीं है, तब आप अलसी के तेल को सही करेंगे, ध्यान रखिएगा इसे। अगला प्रश्न है यहाँ पर छः नंबर, यूरोपीय चित्रण पद्धति पर धार्मिक चित्र सर्वप्रथम किसने बनाया? यानी तकनीक कैसी है, चित्र बनाने की जो टेक्निक है वो यूरोपीय है, लेकिन चित्रों का जो विषय है वो कैसा है? धार्मिक है। तो इस प्रकार के चित्र सबसे पहले किसने बनाए थे? नंदलाल बोस, अमृता शेरगिल, राजा रवि वर्मा और रविंद्रनाथ। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी, राजा रवि वर्मा। और एक चीज़ आप ध्यान रखिए, राजा रवि वर्मा ये इतने महत्वपूर्ण कलाकार हैं कि इनसे एक ना एक प्रश्न आपके पेपर में ज़रूर पूछा जाएगा। तो राजा रवि वर्मा से जो भी प्रश्न आपको हल करवाए जा रहे हैं आप एक पास नोट कर लीजिए। और ये ध्यान रखिएगा, राजा रवि वर्मा इनका जो माध्यम है वो तैल माध्यम है, जो कि यूरोपीय पद्धति है, और इनके जो चित्रों का विषय है वो पौराणिक है, यानी भारतीय देवी देवताओं के चित्र बनाए, महाभारत से संबंधित चित्र बनाए, रामायण से संबंधित चित्र इन्होंने बनाए हैं। इस प्रकार से जो इनके चित्रण विषय हैं वो भारतीय हैं और टेक्निक इनकी कैसी है? यूरोपीय है, क्योंकि ये तैल माध्यम में काम करते थे और तैल माध्यम यूरोपीय टेक्निक है। तो वही प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है। तो प्रश्न आपको क्लियर हो गया होगा कि क्या पूछा जा रहा है और आंसर क्या रहेगा, राजा रवि वर्मा। और अगर आप किसी भी प्रकार के कोई प्रश्न हमसे करना चाह रहे हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जो कि बिल्कुल फ्री है। वहाँ पर आप हमसे प्रश्न कर सकते हैं, ठीक है, और उत्तर भी आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। अगला प्रश्न है, छाया और प्रकाश की चित्र में क्या भूमिका है? छाया प्रकाश आप समझते हैं, डार्क और लाइट। तो छाया प्रकाश के चित्र में क्या भूमिका है? रात और दिन को दर्शाना, चित्र को उभारना, चित्र में सामंजस्य स्थापित करना, इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। छाया और प्रकाश का चित्र में क्या काम है? चित्र को उभारना।
चित्र को उभारना मतलब चित्र को उभार प्रदान करना, यही काम है छाया और प्रकाश का। चित्रकला में छाया और प्रकाश का जो मुख्य कार्य है वो क्या है? चित्र को उभारना, जिससे आपको चित्र कैसा लगे थ्री डी। अच्छा, एक बात बताइए, आपने बहुत सारे चित्र ऐसे देखे होंगे जो जैसे लगता है कि ये निकल आएंगे पेज से या फिर कोई भी धरातल उसे ये बाहर निकल आएंगे, लेकिन क्या ऐसा होता है? चित्रकला बाहर निकल आती है? नहीं निकलती है। तो वो थ्री डी पेंटिंग बनाई जाती है जिसको छाया और प्रकाश के माध्यम से ही ऐसा दिखाया जाता है कि वो बाहर निकल आएगा, या फिर अंदर जैसे लग रहा है कि इसमें गड्ढा है, इसको हम छू के देखेंगे तो हमको गड्ढा लगेगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है, वो तो प्लेन पेपर होता है। ये सारी चीज़ें कैसे दिखाई जाती हैं? छाया और प्रकाश के माध्यम से। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर आठ नंबर, सर्वोत्तम रंग संगति कौन सी है? सर्वोत्तम रंग संगति कौन सी है? ऑप्शन दिए गए हैं सहयोगी रंग संगति और विरोधी रंग संगति, समान रंग संगति, एकाकी रंग संगति। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन संख्या बी, विरोधी रंग संगति। अब इसका मतलब क्या है आप ये समझिए। जैसे आपका ये पेपर है, इसमें आपने कोई फूल बनाया है, ये कमल का फूल बना है, ठीक है। अब आप इसमें क्या कर रहे हैं, जो आपका धरातल है वो भी आपने येलो कर दिया, जो आपका कमल का फूल बनाया है इसको भी आपने येलो कर दिया, इसकी जो डाली बनी है इसको आप भी आपने येलो कर दिया, ठीक है। अब बताइए कैसा लगेगा? सुंदर लगेगा? नहीं लगेगा। या फिर आपने क्या किया, सहयोगी रंग का मतलब होता है एक जैसे रंग, विरोधी का मतलब होता है अपोजिट। जैसे आपने जो कमल का फूल है इसको बनाया रेड कलर का, लाल, लाल का विरोधी कौन सा है? हरा। और जो आपका ये है धरातल, इसको आपने कर दिया ग्रीन कलर का, रेड ग्रीन का कॉम्बिनेशन हो गया। तो बताइए अब अच्छा लगेगा या फिर आपने पूरा येलो कर दिया था तब अच्छा लग रहा था? ठीक है, तो वही चीज़ दी है कि सर्वोत्तम रंग संगति कौन सी अच्छी होती है, तो विरोधी रंग संगति। फिर अगला प्रश्न है यहाँ पर नौ नंबर, राजस्थानी चित्र शैली के उद्भव विकास में किस शैली की प्रमुख भूमिका रही है? राजस्थानी शैली के उद्भव और विकास में, यानी जब इसका उद्भव हुआ और जब इसका विकास हुआ, ठीक है, तो कौन सी ऐसी शैली है जिसने अपनी प्रमुख भूमिका निभाई है? तो मेवाड़ शैली, बीकानेर शैली, बूंदी शैली, किशनगढ़ शैली। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन संख्या ए, मेवाड़ शैली। ठीक है, मेवाड़ शैली से ही इसकी स्टार्टिंग होती है। बाकी की जो शैलियाँ हैं बीकानेर, बूंदी, ये तो बाद की हैं। और अगर ऐसा प्रश्न पूछा जाए कि राजस्थानी चित्र शैली की सबसे सर्वोत्कृष्ट शैली कौन है, यानी सबसे अच्छे चित्र किस शैली में बनाए गए हैं, तब आपका सही होगा किशनगढ़ शैली। ठीक है, लेकिन यहाँ पर पूछा गया उद्भव और विकास, यानी चित्रशैली जो आपकी है राजस्थानी चित्रशैली, वो उद्भव हुई और उसके बाद में उसका विकास हुआ, तो तो वहाँ पर आपका क्या सही रहेगा? मेवाड़ शैली। अगला प्रश्न है दस नंबर और ये लास्ट है, पेस्टल रंग किस प्रकार के होते हैं? पेस्टल रंग किस प्रकार के होते हैं? ऑप्शन दिए गए हैं स्थायी, अस्थायी, चमकीले, धुंधले। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन संख्या बी, अस्थायी। पेस्टल रंग होते क्या हैं? जैसे आपके मोम वाले रंग होते हैं उसी प्रकार से पेस्टल रंग होते हैं, ठीक है। तो मोम वाले रंग अगर आपने कहीं पर लगा दिए हैं तो वहाँ से वो निकल भी सकते हैं, ठीक है। अगर उनको आप चाहें तो निकाल भी सकते हैं और वैसे भी वो झड़ जाते हैं। अगर आपने उस पर स्प्रे वगैरह नहीं किया तो वो झड़ जाएंगे। तो वो कैसे हैं? अस्थायी हैं, ठीक है, टिकाऊ नहीं है, वो अस्थायी हैं। तो यहाँ पर दस प्रश्न समाप्त होते हैं और आशा करती हूँ कि जितने भी प्रश्न आपको सॉल्व कराए गए हैं सभी आपके समझ में आ गए होंगे। और अगर आपको किसी भी प्रश्न में कोई भी डाउट है तो आप हमसे टेलीग्राम चैनल पर कांटेक्ट कर सकते हैं। और चैनल पर नए हों तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर भी कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद साथियों, जय हिंद।